बांधनी साड़ियों का इतिहास 4 से 5000 साल पुराना है। इसे सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान पहचाना गया था। सावन के महीने में जो हमारे शिव शंभु भोलेनाथ का महीना गिना जाता है, उस महीने में लहरिया पहनना बहुत शुभ माना जाता है। इसका नाम समंदर में जो लहर चलती है, लहर की पैटर्न के ऊपर ये नाम लिया गया है। कपड़े को सही ढंग से बांधना आसान नहीं होता है दोस्तों, इसमें बहुत सफाई और बहुत हुनर की जरूरत होती है। 19वीं शताब्दी के अंत तक इसका इस्तेमाल राजस्थान के कई अलग-अलग हिस्सों में होने लगा। लहरिया बनाने के प्रोसेस में कपड़े को तिरछी धारियों से। आज मैं आपको दो ऐसी अनोखी पारंपरिक कलाओं के बारे में बताऊंगा जो भारतीय परिधानों की आत्मा है। सही पहचाना आपने, इनका नाम है बांधनी और लहरिया। दोस्तों, ये दो नाम सुनते ही हमारे मन में रंग बिरंगी छटा और कला की एक अलग ही झलक आ जाती है, मन खुश हो जाता है। चलिए आज मैं आपको बांधनी और लहरिया की इस रंगीन यात्रा के ऊपर लेके चलता हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय अजमेरा, Ajmera Fashion Surat से एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने social media channel Ajmera fashion में। आज मैं आपको दो ऐसी अनोखी पारंपरिक कलाओं के बारे में बताऊंगा जो भारतीय परिधान की आत्मा है। शुरुआत करते हैं बांधनी के साथ। बांधनी, जिसे बांधनी या बंधेज के नाम से जाना जाता है, राजस्थान और Gujarat की प्रसिद्ध टाई डाई तकनीक है दोस्तों। टाई डाई का मतलब है टाई यानी बांधना और डाई यानी रंगना। चूंकि, अ, इस कला में बांधना एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसलिए इसे बांधनी बोला जाता है। बांधनी के नाम से बांधने की जो कला होती है, इसलिए इसको बांधनी स्पेशली बोला जाता है। दोस्तों, बांधनी साड़ियों का इतिहास 4 से 5000 साल पुराना है। इसे सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान पहचाना गया था। यह कला, अ, मूल रूप से राजस्थान और Gujarat में विकसित हुई और धीरे-धीरे पूरे हिंदुस्तान में लोकप्रिय हो गई। बांधनी बनाने की प्रक्रिया में कपड़े को सूती धागे से बांधकर रंगा जाता है।
और बांधने के बाद कपड़े को रंगों में डुबोया जाता है, जिससे बांधे हुए हिस्से रंगीन नहीं होते हैं और एक से बढ़कर एक डिज़ाइन बनती चली जाती है। ये प्रोसेस कई बार दोहराया जाता है, रिपीट किया जाता है, जिससे कपड़े पर विभिन्न अलग-अलग रंगों और पैटर्न का डिज़ाइन तैयार होके बन जाता है। बांधनी साड़ियाँ तैयार करने में बहुत समय लगता है और मेहनत लगती है, लेकिन अंत में वो चीज़ निकल के आती है जो देखने लायक होती है, जैसे कि आप देख रहे हैं। दोस्तों, बांधनी साड़ियों में भी कई प्रकार के डिज़ाइन होते हैं, अलग-अलग डिज़ाइंस। ये देखिए, इस तरीके के डिज़ाइंस, एक एक फोटोज़ के साथ मैं साड़ियाँ दिखा रहा हूँ आपको। इसमें इक्कत, बोरका, शिखर, चौकड़ी, बहुत सारे डिज़ाइन होते हैं। हर एक डिज़ाइन का अपना एक महत्व और उसकी पहचान होती है। दोस्तों, ये साड़ियाँ न केवल शादी और त्योहारों में डिमांड में रहती है, बल्कि डेली वेयर में तो एक खास जगह रखती है अपनी बांधनी साड़ी। बांधनी की साड़ियों में चमकीले रंग और कई तरीके के पैटर्न होते हैं जो उन्हें यूनिक बनाते हैं। Surat में Ajmera Fashion यानी कि हम इन साड़ियों का बल्क मात्रा में क्वांटिटी प्रोडक्शन करते हैं। हमारे यहाँ आपको कई रंगों और डिज़ाइनों में ये साड़ियाँ बिल्कुल रिजनेबल रेट के अंदर मिल जाती है। दोस्तों, मैं कुछ पीसेस ला के रखा हुआ हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि इतनी ही डिज़ाइनें हमारे पास में हैं। इन केस अगर आपकी भी ऐसी कोई रिक्वायरमेंट है, आप बेचने के लिए बांधनी और लहरिया का कलेक्शन मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे नंबर दिया हुआ है, आप कॉल करके हमारी टीम से बात करके कपड़ा मंगवा सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बांधनी साड़ियों के जो सांस्कृतिक महत्व इसका होता है उसकी बात करें तो इन साड़ियों का भारत में एक संस्कृति में विशेष स्थान है। न्यूली मैरिड लड़की को शगुन के रूप में bandhani साड़ी दी जाती है। ये साड़ी केवल एक परिधान नहीं है, बल्कि पवित्रता और सौभाग्य का प्रतीक है। दोस्तों, यह कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं कि बांधनी के माध्यम से हम न केवल एक प्राचीन कला का अनुभव करते हैं, बल्कि हम अपनी समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को भी जीवंत बनाए रखते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं यार, जिससे कई जानकारियां आपको मिल ही नहीं पाती है। इसलिए प्लीज़ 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 जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए, ये बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं लगने वाला है। दोस्तों, अब बात करते हैं लहरिया की। लहरिया की साड़ी दिखाता हूं मैं आपको। दोस्तों, बांधनी की तरह ही लहरिया भी एक अनोखी टाई डाई कला है।
इसका नाम समंदर में जो लहर चलती है, लहर की पैटर्न के ऊपर ये नाम लिया गया है, क्योंकि ये साड़ियाँ पानी की लहरों की तरह दिखने वाले पैटर्न से सजी होती है। क्या आप जानना चाहते हैं लहरिया कला की शुरुआत कब और किस कपड़े के साथ हुई थी? साड़ियों में तो बहुत बाद में आया है ये लहरिया। माना जाता है कि लहरिया 17वीं शताब्दी के अंदर राजपुताना राजाओं की पगड़ी के अंदर इस्तेमाल किया जाने वाले कपड़े में सबसे पहले बना था। समय के साथ ये कला साड़ियों और अन्य कपड़ों के अंदर भी आने लगी, अपनाई जाने लगी। 19वीं शताब्दी के अंत तक इसका इस्तेमाल राजस्थान के कई अलग-अलग हिस्सों में होने लगा। लहरिया बनाने के प्रोसेस में कपड़े को तिरछी धारियों से, ये इस तरह की तिरछी धारियों से बांधकर रंगा जाता है। इसे कई बार रंगों में डुबोया जाता है, जिससे अलग-अलग अलग-अलग तरीके की धारियां बनती है पूरी साड़ी के अंदर या पूरे कपड़े के अंदर। ये प्रोसेस कई स्टेज में पूरा होता है और इसमें रंगरेज जो इसका रंगने वाला होता है, मैं प्राकृतिक चीज़ों की बात कर रहा हूँ। आज के टाइम पे तो हम मशीनों के युग में आ गए हैं, तो उसका भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये प्राकृतिक चीज़ें जो बनती थी, इसमें हमारे राजस्थान में उसको लील घर बोलते थे, रंगरेज बोलते थे। वो रंगरेज अपनी कला और मेहनत से बहुत बड़ा योगदान इसके अंदर देता था। लहरिया प्रिंट तैयार करने के लिए एक ही कपड़े को कई बार डाई किया जाता है और अलग-अलग रंगों की वेव्स बनाई जाती है। कपड़े को सही ढंग से बांधना आसान नहीं होता है दोस्तों, इसमें बहुत सफाई और बहुत हुनर की जरूरत होती है। लहरिए के भी बहुत सारे प्रकार होते हैं। लहरिया कई तरीके की साड़ियाँ आती है जिसमें लहरिए की डिज़ाइन को अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है। राजशाही लहरिया, समंदर लहरिया, भोपाल शाही लहरिया, मोठड़ा वगैरह भी अब तो आने लग गए हैं, लेकिन एक समय पे ये तीन चार चीज़ें जो है काफ़ी पॉपुलर थी और हर प्रकार की अपनी एक स्पेशलिटी और ब्यूटी होती थी दोस्तों। राजशाही लहरिया बारीक लाइन वाले लहरिया को कहते हैं, जबकि समंदर लहरिया में स्काई ब्लू, पिंक और येलो रंग के मिक्स कलर्स का प्रयोग किया जाता है। और भोपाल शाही लहरिया में आ, ग्रीन कलर के साथ रेड और रानी कलर की बड़ी-बड़ी मोटी-मोटी लाइंस जो वेव्स होती हैं, मोटी-मोटी होती हैं। इनके सांस्कृतिक महत्व की अगर बात करें तो लहरिया साड़ियाँ हिंदू धर्म में बहुत ही पावन मानी जाती है। सावन के महीने में जो हमारे शिव शंभु भोलेनाथ का महीना गिना जाता है, उस महीने में लहरिया पहनना बहुत शुभ माना जाता है और यह सौभाग्य का प्रतीक है।
सावन और तीज त्योहारों के दौरान हम, हमारी जो माताएं बहनें हैं वो लहरिया की साड़ी जरूर पहनती है। जिनकी नई शादी होती है, नवविवाहित जो होती हैं, और सगाई पर सिंझारे में लहरिया की साड़ियाँ और सूट जो है लहरिया के ही शगुन के रूप में भेजे जाते हैं दोस्तों, क्योंकि शुभ होने के साथ साथ यह बेहद आकर्षक, अट्रैक्टिव भी दिखती हैं। पूरे भारत में सावन के महीने में हरे रंग के, कहते हैं ना सावन के अंधे को हरा ही हरा दिखता है <laughs> तो खैर वो एक अलग कहावत है, लेकिन पूरे हिंदुस्तान की अगर बात करी जाए तो सावन के महीने में हरा रंग का परिधान बहुत महत्व रखता है और लहरिया इसमें स्पेशली प्रमुख जो परिधान माना जाता है। लहरिया की डिजाइन स्पेशली शामिल की जाती है दोस्तों। दोस्तों इस साल 22 जुलाई से शुरू होगा सावन का महीना और 19 अगस्त को ख़त्म होगा, इसलिए Ajmera Fashion में भी इन साड़ियों की डिमांड अभी से आनी शुरू हो गई है। प्रोडक्शन भी हम लोगों का तैयार हो गया है, जैसे कि आप देख रहे हैं एक से एक खूबसूरत साड़ी आपके सामने मैं लेकर के आया हुआ हूँ। अगर आप भी इन साड़ियों से अपनी शॉप को, अपनी दुकान को सजाना चाहते हैं तो अभी से इनकी प्लानिंग शुरू कर दीजिए। अगले एक महीने के अंदर अपना स्टॉक सुरक्षित कर लीजिए दोस्तों। दोस्तों बांधनी और लहरिया साड़ियों की लोकप्रियता समय के साथ बढ़ती चली गई। आजकल के फैशन में भी इनका बहुत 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 ज़्यादा महत्व है। ये साड़ियाँ फैशन शो, फिल्में और और भी बहुत सारे जो सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, अभी जो भारत मंडपम में जो कार्यक्रम हुआ था वहाँ भी आपने देखा होगा, बहुत सारे सांस्कृतिक कार्यक्रमों में बांधनी और लहरिया साड़ियों को पहनते हुए आपने लेडीज़ लोगों को देखा होगा। आजकल तो विदेशी डिज़ाइनर, जो फॉरेनर डिज़ाइनर होते हैं, वो भी बांधनी और लहरिया की डिज़ाइनों को अपने कलेक्शन में रखते हैं। इन साड़ियों की जो डिमांड है वो केवल इंडिया में ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी बढ़ती चली जा रही है। यही नहीं, बांधनी और लहरिया के डिज़ाइन केवल साड़ियों तक सीमित नहीं है, बल्कि पगड़ी का तो मैंने बताया ही आपको, दुपट्टों में, सूटों में, कुर्तियों में, यहाँ तक कि स्कर्ट और टॉप में भी आपको कलेक्शन मिल जाता है। तो दोस्तों अंत में यही कहना चाहूँगा कि बांधनी और लहरिया साड़ियाँ भारतीय संस्कृति की रंगीन धरोहर है। ये साड़ियाँ न केवल हमारी परंपराओं और संस्कृति को जीवंत बनाए रखती है, बल्कि हमें अपनी जड़ों से जोड़े रखती है। बांधनी और लहरिया की साड़ियों का हर एक टुकड़ा एक कहानी कहता है, जिसमें कलाकार की मेहनत, क्रिएटिविटी और भारतीय कला की आत्मा छिपी हुई होती है।
दोस्तों, बांधनी और लहरिया साड़ियों पर यह जानकारी आपको कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोनों में से कौन सा कलेक्शन आपको ज़्यादा अच्छा लगा? हालांकि मैंने दिखाया कम ही है, ज़्यादा दिखा नहीं पाया हूं क्योंकि मुझे जानकारी देनी थी आप लोगों को। लेकिन आप किसको लाइक करते हैं, बांधनी को ज़्यादा लाइक करते हैं या लहरिया को ज़्यादा लाइक करते हैं? आपके एरिया के अंदर कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा चलता है, लहरिया या बांधनी? ये कमेंट में ज़रूर लिख के आप भेज दीजिएगा। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और ऐसी जानकारियों के लिए हमारा चैनल फिर से एक बार आपको बोलता हूं, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका दिन शुभ हो, आप खूब प्रगति करें, खूब आगे बढ़ें, इसी मंगल कामना के साथ मैं इस वीडियो को यहीं विराम देता हूं। फिर मिलेंगे नए प्रोडक्ट के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।